वाय गुर्दा खाल्चा, वाय गुर्दी फते, केंद्रियम मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी गाण, राज्यों के मुकमंत्री गाण, विबिन सम्मानि समस्ताओं के चैर्मेन और प्रसेडेंट, डिप्लोमेट्स, देश बर से जुड़े, विशेश रुप से इसकारकम के साथ आये हुए बालक बालिकाएं, अन्य सब्य महानुभाओ, देवी और सजनों, आज देश पहला वीर बाल दिवस मना रहा है, जिस दिन को, जिस बलिदान को, हम पीडियों से याद करते आये हैं, आज एक राष्ट के रुप में, उसे एक जूट नमन करने के लिए, एक नई शुरुवात हुई है, सहीदी सप्ता, और ये वीर बाल दिवस, हमारी सीख परंपरा के लिए, भावों से भड़ा जुरूर है, लेकिन इससे, आकास जैसी, अनन्त प्रेरणाये भी जुड़ी है, भीर बाल दिवस, हमें याद दिलाएगा, कि शौरी की पराकास्टा के समय, कम आयो, माइने नहीं रखती, भीर बाल दिवस, हमें याद दिलाएगा, कि दस गुरू का योगदान क्या है, देश के स्वाविमान के लिए, सिख परंपरा का बलिदान क्या है, बीर बाल दिवस हमें बताएगा कि भारत क्या है भारत की पहचान क्या है हर साल बीर बाल दिवस का ये पुन्य अवसर हमें अपने अतीत को पहचानने और आने वाले भविश का निर्मान करने की प्रेरणा देगा भारत की युवापीडी का सामर्त क्या है भारत की युवापीडी ने कैसे अतीत में देश की रक्षा की है मानुता के कितने गोर प्रगोर अंदकारों से हमारी युवापीडी ने भारत को बाहर निकाला है वीर वाल दिवस आने वाले दस्टकों और सद्धियों के लिए ये उद्गोश करेगा मैं आज इस अवसर पर वीर साहिब जादों के चरणों में नमन करते हुए उन्हें कृतग्य सद्धाज लिए अर्पित करता हूँ इसे मैं अपनी सरकार का सहुभाई की मानता हूँ कि उसे आज 26 दिसंबर के दीन को वीर वाल दिवस के तौर पर गोशिद करने का मौका मिला मैं पिता दस्वेज गुरु गुविन सी जी और सभी गुरुओं के चरणों में भी भक्ति भाव से प्रणाम करता हूँ मैं मात्र शक्ती की प्रतीक माता गुजरी के चरणों में भी अपना सीज जुखाता हूँ साथियों विश्व का हजारों वर्षों का इतिहास कुरुता के एक से एक खौपनाग अध्यायों से भरा है इतिहास से लेकर किवन्द्यों तक हर कूर चहरे के सामने महानायकों और महानायकाओं के भी एक से एक महान्चरित्र रहे लेकिन ये भी सच है कि चमकोर और सरहिंद के युत्मे जो कुछ हुआ वो भूतों न भविशती था यतीत हजारों वर्ष पुराना नहीं है कि समय के पहियों ने उसकी रेखाओं को दुद्रा कर दिया ये सब कुछ इसी देश की मिट्टी पर केवल तीन सभी पहले हुआ एक और थार में कट्रता और उस कट्रता में अंधी इतनी बड़ी बुगल सल्तरयत दूसरी और ज्ञान और तपश्या में तपे हुए हमारे गुरु भारत के प्राचीन मानविय मुल्यों को जीने वाली परंपरा एक और आतं की पराकास्टा तो दूसरी और अध्यात्व का शिर्ष एक और आतं की पराकास्टा और मजह भी उन्वाद तो दूसरी और सब में इस वर देखने वाली उदारता और इस सब के बीच एक और लाखों की फोज और दूसरी और अकेले होकर भी नीडर खड़े गुरू के वीर साहब जा दे वीर साहब जा दे किसी दम की से डरे नहीं किसी के सामने जुके नहीं जोरावर्ची साथ और फतेशी साथ दोनों को दिवार में जिन्दा चुनवा दिया गया एक और नुसंस्दा ने अपनी सभी सिमाए तोर दी तो दूसरी और थैरिय शारिय पराकर्म के भी सभी प्रतिमान तूट गए साहिब जादा अजीद सीग और साहिब जादा जुजार्थी ने भी बहदुरी की वो मिसाल कायम की जो सदियों को प्रेणा दे रही है भाई और बेनों जिस नेज की विरासत ऐसी हो जिसका इतिहास ऐसा हो उसमें स्वाभाविक रुप से स्वाभी मान और आत्म विश्वास कूट कूट कर भरा होना चाहिए लेकिन दुर्भाग्य से हमें इतिहास के नाम पर वो गड़े हुए नेरेटिव बताए और पढ़ाए जाते रहे जिन से हमारे भीतर हीन भावना पैदा हो बावजुदिस के हमारे समाज ने हमारी परंपराओं ने इन गवरव गाथाओं को जिवन्त रखा साथियों अगर हमें भारत को भविश्य में सफलता के सिखरों तक ले जाना है तो हमें अतीत के संकुची इतना जरियों से भी आजाद होना पड़ेगा इसलिए आजादी के अमरित कानवें देश ने गुलामी की मानसिक्ता के मुक्ति का प्रण फूंका है बीर बाल दिवस देश के उन पंच प्राणों के लिए प्राण वायू की तरह है साथियों इतनी कम उम्र में साब जादों के इस बलीदान में हमारे लिए एक और बड़ा उपड़ेश छिपा हुआ है आप उस दोर की कल्पिना करिए आवरंग्जेब के आतन के खिलाब भारत को बदलने के उसके मनसुबा के खिलाब गुरुगोविन सीजी पहाड की तरक खड़े थे लेकिन जोरावर्ची साब और फतेशी साब जैसे कम उम्र के बालकों से आवरंग्जेब और उसकी सल्तनत की क्या दुश्मनी हो सकती थी दुन दिर्जोस बालकों को दिवार में जिन्दा चुनवाने जैसी दरीन की क्यों की गई वो इसलिए क्यों की आवरंग्जेब और उसके लोग गुरुगोविन सीजी के बच्चों का धर्म तलवार के दम पर बदलना चाहते थे जिस समाज में जिस रास्त में उसकी नई पीड़ी जोर जुल्म के आगे गुटने टेक देती है उसका आत्म विश्वास और भविश्य अपने आत्म बन जाता है लेकिन भारत के वो बेटे वो वीर भारत मौट से भी नहीं गवराए वो दिबार में जिन्दा चुन गए लेकिन उन्हों ने उन आतताई मनसुबों को हमेशा के लिए दफन कर दिया यही किसी भी राष्ट के समर्तिवा का सामर्त होता है युआ अपने साहत से समय की धारा को हमेशा के लिए मोर देता है इसी संकल्प शक्ति के साथ आज भारत की युआ पीडी भी देश को नई उचाई पर ले जाने के लिए निकल पड़ी है और इसलिए अब 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस की भूमिका और भी एहम हो गई है साथियों सिख गुरु परंपरा केवल आस्ता और आध्यात्म की परंपरा नहीं है ये एक भारत स्रेष्ट भारत के विचार का भी प्रेरना पुंज है हमारे पवित्र गुरु गरंप साब से बड़ा इसका उदाहरन और क्या हो सकता है इसमें सिख गुरुओं के साथ साथ भारत के अलग अलग कोणों से पंदरा संतों और चौदा रचनाकारों की बानी समाईत है इसी तरह आप गुरु गोविन सींजी की जीवन यात्रा को भी देखिए उनका जन्मा पुर्वी भारत में पट्नाबे हुआ उनका कारे खेत्रा उत्तर पसीमी भारत के पहाड़ी अंचलों में रहा और उनकी जीवन यात्रा महराष्ट में पुरी हुई गुरु के पंच प्यारे भी देख के अलग-अलग हिस्सों से थे और मज़े तु गर्व है कि पहले पंच प्यारों में एक उस धर्ती से भी था द्वारिका से गुजरात से जहां मुझे जन्मा लेने का सोभ़ाई के मिला है ब्यक्ति से बड़ा विचार विचार से बड़ा राष्ट्र राष्ट्र प्रथम का ये मंत्र गुरु गोविन सीजी का अटल संकल पता है जब वो बालग थे तो ये प्रस्ट आया कि राष्ट्र धर्म की रक्षा के लिए बड़ी बलिदान की जरुरत है उन्होंने अपने पीता से कहा कि आप से महान आज कौन है ये बलिदान आप दीजिए जब वो पीता बने तो उसी तत्परता से उन्होंने अपने बेटों को भी राष्ट्र धर्म के लिए बलिदान करने में संकोच नहीं किया जब उनके बेटों का बलिदान हुआ तो उन्होंने अपनी संगत को देखकर कहा चार मुए तो क्या हुआ जीवत कई हजार अर्थात मेरे चार बेटे मर गए तो क्या हुआ संगत के कई हजार साती हजारों देशवासे मेरे बेटे ही है देश प्रथम नेशन फस को सर्वोपरी रखने की ये परंपरा हमारे लिए बहुत बड़ी प्रेना है इस परंपरा को ससक्त करने की जिम्मेदारी आज हमारे कंदों पर है साथियों भारत की भावी पीड़ी कैसी होगी यह इस बात पर भी निर्भर करता है वो किस से प्रेना ले रही है भारत की भावी पीड़ी के लिए प्रेना का हरसोत इसी धर्ती पर है कहां जाता है कि हमारे देश भारत का नाम जिस बालग भारत के नाम पर पड़ा वो सीहों और दावनावों तक सम्हार करके ठकते नहीं थे हम आज भी धर्म और भक्ती की बात करते हैं तो भक्त राज परहलात को याद करते हैं हम देर्यों और विवेक की बात करते हैं तो बालग जुरू का उदाव देते हैं हम मृत्यू के देवता यमराज को भी अपने तब से प्रभावित कर लेने वाले नची केता को भी नमन करते हैं जिस नेत्वी नची केता ने बाल लेकाल में यमराज को पूछाता बाल राम के ज्ञान से लेकर उनके शवर्य तक वसिष्ट्र के आस्रम से लेकर विश्वा मित्र के आस्रम तक उनके जीवन में हम पग पग पर आदर्स देखते हैं प्रभुराम के बेटे लवकुष की कहाने भी हर मां अपने बच्चों को सुनाती है स्री क्रस्ट्र भी हमें जब याद आते हैं तो सबसे पहले काना की वो छबी याद आती है जिनकी बौशी में प्रेम के स्वर भी है और वो बड़े बड़े राक्ष्चों का संहार भी करते है उस पाउरानी की यूग से लेकर आदुरी काल तक वीर बालत बाली काएं भारत की परंपरा का प्रतिबीम रहे है लेकिन साथियो आज एक सच्चाई भी मैं देश के थामने दोहरा ना चाहता हूँ साब जादों ने इतना बड़ा बलिदान और त्याक किया अपना जीवन ने उच्छावर कर दिया लेकिन आज की पीडी के बच्चों को पूछेंगे तो उनमें से जादातर को उनके बारे में पता ही नहीं है दुनिया के किसी देश में ऐसा नहीं होता है कि इतनी बड़ी सौरिय गाता को इस तने भुला दिया जाए मैं आज के इस पावन दिन इस चर्चा में नहीं जाऊँगा कि पहले हमारे हाँ क्यों वीर बाल दिवस का विचार तक नहीं आया लेकिन ये जरूर कहूंगा कि अमनाया भारत दसकों पहले हुई एक पुरानी भूल को सुधार रहा है किसी भी रास्ट की पहचान उसके सिध्धान तो मुल्यों और आदर्सों से होती है हमने इस यहाँज में देखा है जब किसी रास्ट के मुल्य बदल जाते हैं तो कुछी समय में उसका भवी से भी बदल जाता है और यह मुल्य सुरक्षी तब रहते हैं जब बर्तमान पीडी के सामने अपने अतीद के आदर्स पस्त होते हैं यूआप पीडी को आगे बढ़ने के लिए हमेशा रोल मॉरल्स की जरुवत होती है यूआप पीडी को सीखने और प्रेरा लेने के लिए महान व्यक्तित्म वाले नायक नायकाओं के जरुवत होती है और इसलिए ही हम स्री राम के आदर्सों में भी आस्ता रखते हैं हम भगवान गौतम बुद्धर और भगवान महवीर से प्रेणा पाते हैं हम गुरु नायक देवजी के वाणी को जीने का प्रियास करते हैं हम महरणा प्रताप और छच्च्रपती सिवाजी महाराज जैसे वीरों को बारे में भी पढ़ते हैं इसलिए ही हम विबिन जेंतिया मनाते हैं सेक्ड़ों हजारों वर्ष पुरानी गटनाओं पर भी परवों का आयोजन करते हैं हमारे पुरवजों ने समाज की जरुवत को समझा था और बारत को एक ऐसे देश के रुप में गड़ा जिसकी संस्कृती परवों और मान्यताओं से जुड़ी है आने वाली पीडियों के लिए यही जिम्मेदारी हमारी भी है हमें भी उस्तिंतर और छेतना को चिरंतर बनाना है हमें अपने वैचारी प्रवा को अक्षून रखना है इसलिए आज़ादी के अमरत महोसों में देश स्वादिंता समगराम के इत्यास को पुनर जिवित करने के लिए प्रयास कर रहा है हमारे स्वादिंता सेनानियों के विरांगनाओं के आदिवासी समाथ के योगदान को जन जन तक पहुँचाने के लिए हम सब काम कर रहे हैं वीर बाल दिवत जैसी पुन्यती थी इस दिशा में प्रभावी प्रकास तंब की भुमिका निभाएगी साथियों मुझे खुशी है कि वीर बाल दिवत से नई पीड़ी को जोड़ने के लिए जो त्वीज कंपुटिशन हुआ जो निमंद प्रतियोगिता हुई उसमें हजारों युवाउंने हिस्सा लिया है जम्मु कश्मीर हो दक्षिन में पुड़ी चोरी हो पूरम में नागालैन हो पस्सिम में राजस्तान हो देश का कोई कोना ऐसा नहीं है जहां के बच्चों ने इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेकर के साहब जादो के जीवन के विशे में जानकारी नली हो निमंद नली खा हो देश के विबिन स्कुलों में भी साहब जादो से जुड़ी कई प्रतियोगिता हुई है वो दिन दूर नहीं जब किरला के बच्चों को वीर साहब जादो के बारे में पता होगा नौर्थिस के बच्चों को वीर साहब जादो के बारे में पता होगा साथियो हमें साथ मिलकर वीर बाल दिवस के संदेश को देश के कौने कौने तक लेकर जाना है हमारे साहिब जादों का जीवन उनका जीवन ही संदेश देश के हर बच्चे तक पोचे वो उनसे प्रेणा लेकर देश के लिए समर्पित नागरिक बने हमें इसके लिए भी प्रयास करने मुझे भी स्वास है हमारे एक जुट प्रयास समर्थ और विक्सित भारत के हमारे लक्ष को नई उर्जा देंगे मैं फिर एक बार वीर साहिब जादों के चर्णों में नमन करते हुए इसी संक्रप के साथ आप सभी का रदे से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ